नमस्कार दोस्तों, हेल्थ सेक्टर से एक काफी इंपॉर्टेंट खबर सामने आई है जो कि हम सबके लाइफ पर इंपैक्ट डालने वाली है। अगर आप Current Affairs अच्छे से फॉलो कर रहे होंगे आपको पता होगा पिछले तीन चार सालों से भारत के अंदर एक चर्चा चल रही है कि जो आयुर्वेद के स्टूडेंट्स होते हैं, जो आयुर्वेद प्रोफेशनल्स होते हैं, क्या उनको surgeries परफॉर्म करने देना अलाउ करना चाहिए या फिर नहीं अलाउ करना चाहिए। लेकिन फाइनली यहां पर भारत सरकार के द्वारा एक लिस्ट जारी की गई है और वहां पर बताया गया है कि कौन-कौन से चीजों में यहां पर जो surgeries हैं वो आयुर्वेद के पोस्ट ग्रेजुएट स्टूडेंट जो हैं वो अब परफॉर्म कर पाएंगे। तो मैं आपको इस पूरे चीजों के बारे में बताऊंगा इस वीडियो के अंदर, प्लस साथ में एनालिसिस करने की भी कोशिश करेंगे कि क्या जरूरत थी कि यहां पर भारत सरकार को यह कदम लेना पड़ा और यहां पर जो, जो सेफ्टी है उसका क्या कंसर्न है। तो काफी कुछ जानने को है, चलिए आगे बढ़ते हैं। मैं हूं अंकित अग्रवाल और अपडेट के लिए आप मुझे फॉलो कर सकते हैं इंस्टाग्राम, फेसबुक और ट्विटर पर। मेरे लेक्चर की हर पीडीएफ आपको फेसबुक पर तो मिलेगी ही, प्लस साथ में आप मेरा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर सकते हैं by searching Ankit Agarwal official. और अगर आप यूपीएससी की तैयारी कर रहे हैं तो आपके लिए सुनहरा मौका है StudyIQ लाइव आपके लिए स्मार्ट कोर्सेज, जिसके थ्रू आप अपनी प्रिपरेशन और भी ज्यादा अच्छे तरीके से कर सकते हैं। सबसे पहले समझते हैं दोस्तों यहां पर हुआ क्या है। आपको पता है हमारे देश के अंदर एक अलग से मिनिस्ट्री है। भारत की जो ट्रेडिशनल मेडिसिन है इसको कहा जाता है Ayush, that is Ayurveda, Unani, yoga, Siddha, homeopath, इस तरह की जो ट्रेडिशनल मेडिसिन है इसको यहां पर रेगुलेट किया जाता है आयुष मिनिस्ट्री के द्वारा। और इसी मिनिस्ट्री के अंदर एक काउंसिल है जिसका नाम है Central Council of Indian Medicine. ये एक स्टैट्यूटरी बॉडी है, कहने का मतलब है कि ये लॉ के थ्रू बनाया गया था। इसका मेन काम है यहां पर अगेन जो Indian Medicine है, ये जो आयुष तरह के मेडिसिन होते हैं उसको यहां पर एक तरह से अलग अलग प्रकार के रेगुलेशन करना। तो यहां पर आप देख सकते हो उनके द्वारा एक नोटिफिकेशन जारी किया गया है, Central Council of Indian Medicine, nineteen November को ये नोटिफिकेशन आया था और यहां पर उन्होंने अमेंडमेंट किया है। आप देख सकते हो इसका नाम है the Indian Medicine Central Council Post Graduate Ayurveda Education Amendment Regulation 2020। और इस नोटिफिकेशन के थ्रू क्या किया गया है, जो आयुर्वेद के पोस्ट ग्रेजुएट स्टूडेंट्स हैं उनको फॉर्मल ट्रेनिंग दी जाएगी अलग अलग प्रकार की जो जनरल surgeries होती हैं, ईएनटी होता है, ईएनटी का मतलब हो गया ईयर नोज थ्रॉट, और इसके अलावा और भी कई प्रकार की जो चीजें होती हैं उनको यहां पर सिखाया जाएगा ताकि वो यहां पर प्रैक्टिस कर सकें रियल लाइफ में जो surgeries कंडक्ट की जाती हैं। इनफैक्ट यहां पर जो आयुर्वेद के स्टूडेंट्स होते हैं वो दो प्रकार से अपने आप को स्पेशलाइज कर सकते हैं। आप देख सकते हो एक कहा जाता है इसको शल्य तंत्र और दूसरा होता है शालक्य तंत्र। तो यहां पर जो लोग शल्य तंत्र में शिक्षा प्राप्त करेंगे, पोस्ट ग्रेजुएट करेंगे, वो जनरल टाइप की surgeries कर पाएंगे, और जो लोग शालक्य तंत्र में यहां पर शिक्षा प्राप्त करेंगे, पोस्ट ग्रेजुएट करेंगे, वो वहां पर जो ईएनटी वाली surgeries होती हैं, जैसे ईयर नोज थ्रॉट हो गया, हेड हो गया, ओरियो डेंटिस्ट्री हो गया, दांत वाली चीजें हो गई, इस तरह की surgeries यहां पर शा, शालक्य तंत्र वाले जो स्टूडेंट्स हैं वो कर पाएंगे। तो इसको दो तरह से डिवाइड किया गया है, आप इसको ध्यान रखिएगा। इनफैक्ट ये जो लिस्ट है दोस्तों ये काफी बड़ा था, मैंने यहां पर जस्ट एक छोटा सा लिस्ट लगाया है। यहां पर आप देख सकते हो ईयर के बारे में, नेत्र जो होता है, इसके अलावा नस हो गया, कर्ण हो गया, ईयर हो गया आपका, दांत हो गया, दंत रोग, तो इस तरह से सभी चीजों को डिवाइड किया गया और प्रॉपर लिस्ट निकाल दी गई है। पहले चर्चा चल रही थी, सरकार ने ऑलरेडी अलाउ कर दिया था, लेकिन कौन-कौन से surgeries अलाउ किए जाएंगे वो अभी नहीं तय था। और फाइनली जाकर यहां पर लिस्ट जारी किया गया है जिसके थ्रू इस तरह के सभी चीजों में यहां पर जो आयुर्वेद के पोस्ट ग्रेजुएट स्टूडेंट्स हैं वो अब surgeries कंडक्ट कर पाएंगे। लेकिन जैसे ही ये लिस्ट जारी किया दोस्तों, यहां पर क्रिटिसिज्म हुआ। कई सारे जो एलोपैथ के प्रोफेशनल्स होते हैं, एलोपैथ मतलब जो इंग्लिश मेडिसिन से रिलेटेड होता है, जो, जो यूजुअली हम अपना surgeries वगैरह जिनसे करवाते हैं, तो एलोपैथ के जो प्रोफेशनल्स हैं उन्होंने इसके बारे में यहां पर अपोज किया। इनफैक्ट जो इंडियन मेडिकल एसोसिएशन है, इंडियन मेडिकल एसोसिएशन में जितने भी डॉक्टर्स होते हैं उनके इंटरेस्ट को देखा जाता है, ये एक तरह की सोसाइटी है, तो उन्होंने भी यहां पर इस चीज को अपोज किया कि हमें जो प्रॉपर सिस्टम है मेडिसिन का उसको मिक्स नहीं करना चाहिए। इस तरह की जो चीजें की जा रही हैं सरकार के द्वारा, इसको मिक्सिंग करने की कोशिश की जा रही है। और यहां पर आप देख सकते हो नीचे न्यूज में, government issues list of surgeries select Ayurveda practitioners can perform, draws flak from IMA, that is Indian Medical Association. लेकिन इसको देखते हुए जो आयुष मिनिस्ट्री है उन्होंने यहां पर क्लैरिफिकेशन दिया है कि ये जो शल्य और शालक्य पोस्ट ग्रेजुएट्स होते हैं वो ऑलरेडी इसके बारे में सीखते आ रहे हैं और हम चाहते हैं कि उनको यहाँ पर जो प्रॉपर प्रोसीजर्स के थ्रू फॉलो करते हुए वो भी यहाँ पर surgeries कंडक्ट कराई जा सके, ताकि यहाँ पर जो कमी है डॉक्टर्स की भारत के अंदर उसकी आपूर्ति यहाँ पर अच्छे से हो पाएगी। तो ये मेन रीजन दिया जा रहा है भारत सरकार के द्वारा। लेकिन यहाँ पर कई सारे क्वेश्चन राइज होते हैं। सबसे पहला क्वेश्चन लोगों के दिमाग में आता है कि will this dilute the medicine standard, जो प्रॉपर मेडिकल स्टैंडर्ड होता है देश के अंदर या फिर कहीं पर भी, क्या ये आयुर्वेद के प्रैक्टिशनर्स की वजह से डाइल्यूट हो जाएगा, कम हो जाएगा? तो देखिए, जहां तक मैंने आर्टिकल्स को पढ़ा और जो चीजें बताई गई थी, द हिंदू में आर्टिकल आया था, उसमें यह लिखा हुआ है कि जो पोस्ट ग्रेजुएट आयुर्वेद के स्टूडेंट्स होते हैं उनको भी प्रॉपर ट्रेनिंग लेनी पड़ती है। ऐसा नहीं है अगर वो आयुर्वेद के स्टूडेंट्स हैं इसका मतलब ये नहीं कि ये शॉर्ट टर्म का कोर्स होता है, उनका भी प्रॉपर थ्री ईयर का कोर्स होता है, फॉर्मल ट्रेनिंग लेते हैं। तो यहां पर जो surgeries कंडक्ट की जाती हैं मेडिकल कॉलेजेस में, हॉस्पिटल्स के अंदर, और जो एलोपैथ के डॉक्टर्स के द्वारा किया जाता है, तो दोनों का जो स्टैंडर्ड है दोस्तों वो सेम होता है। ऐसा नहीं है कि आयुर्वेद का अगर आप सर्जरी करा रहे हो उनके थ्रू तो उसका स्टैंडर्ड कम होगा और इसमें स्टैंडर्ड, और इनफैक्ट आउटकम की भी अगर हम बात करें तो लगभग आउटकम भी दोनों का सेम आता है। तो ऐसा नहीं है कि आयुर्वेद का कराने से यहां पर किसी प्रकार का नुकसान है। इनफैक्ट यहां पर बोला गया है कि इसमें भी जो आयुर्वेद के प्रैक्टिशनर्स होते हैं वो भी प्रॉपर यहां पर इंक्वायरी करते हैं सर्जरी करने से पहले, कोई भी चीजों को करने से पहले, ताकि पेशेंट की जो सेफ्टी है उसका ध्यान रखा जा सके। तो जो पहला क्वेश्चन है कि क्या ये मेडिकल स्टैंडर्ड इससे डाइल्यूट होगा, तो ये डिपेंड करता है कि जो इंप्लीमेंटेशन है वो कैसा होता है। ऐसा तो नहीं हो रहा है कि बिना सीखे जो है यहां पर करप्ट तरीके से लोग आयुर्वेद के मेडिसिन में आ जा रहे हैं और वो यहां पर प्रैक्टिस करने लग रहे हैं। तो ये इंप्लीमेंटेशन का पार्ट है। जहां तक रियल लाइफ का एग्जाम्पल है वो बताया जा रहा है कि ऐसा कुछ शायद नहीं होने वाला है। इसके अलावा दूसरा क्वेश्चन एक और अराइज हुआ था, क्योंकि आपको पता है कि हमारे देश में जो डॉक्टर पेशेंट का रेशियो है वो काफ़ी ज़्यादा यहाँ पर हाई है, आ, मतलब कि आ, कम है, सॉरी। जैसे कि अगर आप देखोगे आ, बोला जाता है जो डब्ल्यू एच ओ है उनके हिसाब से एटलीस्ट वन डॉक्टर होना चाहिए एवरी थाउजेंड पॉपुलेशन पे, हजार हर हजार पॉपुलेशन पे एटलीस्ट एक डॉक्टर होना चाहिए। लेकिन हमारे देश में क्या है कि हर करीब 1500 जो पॉपुलेशन है उस पे यहाँ पर एक डॉक्टर अवेलेबल है। इनफैक्ट जो रूरल एरियाज हैं वहाँ पर तो इसकी और ज़्यादा कमी हो जाती है, क्योंकि आपको पता होगा ज़्यादातर जो एलोपैथिक के डॉक्टर्स होते हैं वो रूरल एरियाज में जाना पसंद नहीं करते, सर्व करना पसंद नहीं करते। मैं सबका नहीं बोल रहा हूँ, लेकिन ज़्यादातर ये देखने को मिलता है कि अर्बन एरियाज में ही रहना चाहते हैं। और उनकी भी बात कई बार सही है, क्योंकि फैसिलिटीज़ नहीं होती हैं वहाँ पर, उतना ज़्यादा पर्क नहीं होता है। कई सारी चीज़ों को देखते हुए यहाँ पर रूरल एरियाज के अंदर स्पेशली जो कमी है डॉक्टर्स की, इसको देखते हुए यहाँ पर एक क्वेश्चन हो रहा था कि जो आयुर्वेद के प्रैक्टिशनर्स होंगे क्या वो सिर्फ रूरल एरियाज में सर्व करेंगे, क्या उनको रेस्ट्रिक्ट किया गया है अर्बन एरियाज में? ऐसा कुछ नहीं है, ऐसा अभी तक का कोई रूल नहीं आया है ऐसा कि जो नॉन एलोपैथिक डॉक्टर्स होते हैं, जो कि जिसकी हम बात कर रहे हैं यहाँ पर आयुर्वेद के जो डॉक्टर्स हैं, ऐसा कुछ नहीं है, वो अर्बन एरियाज में भी सर्व कर सकते हैं, रूरल एरियाज में भी सर्व कर सकते हैं। इसके अलावा दोस्तों यहाँ पर एक और क्वेश्चन है कि यहाँ पर जो ऑलरेडी कमी है रूरल एरियाज में एलोपैथिक सर्जन्स की, उसको प्रॉब्लम सॉल्व करने के लिए हम क्या कर सकते हैं। तो आज के डेट में दोस्तों अगर आप देखोगे जो शॉर्टेज है, अनविलिंगनेस है एलोपैथिक डॉक्टर डॉक्टर्स की रूरल एरियाज में जाने से, वो यहाँ पर और ज़्यादा बढ़ गई है आज के डेट में। सरकार ने कुछ कदम लिए हैं, जैसे अगर आप देखोगे उनसे रूरल बॉन्ड साइन कराया जाता है। मतलब रूरल बॉन्ड का मतलब हो गया कि उनसे एक कुछ टर्म के लिए, एक साल, दो साल, छः महीना आपको रूरल एरियाज में सर्व करना ही पड़ेगा, इस तरह का बॉन्ड साइन कराया जाता है। इसके अलावा यहाँ पर पोस्ट ग्रेजुएट सीट्स में उनके लिए कोटा भी अवेलेबल होता है जो लोग रूरल एरियाज में जाकर सर्व करते हैं, ठीक है। तो इस, ये भी इंकरेज करने की बात कही गई है। रिसेंटली सरकार प्लान बना रही है कि जो कॉलेजेस हो गए, मेडिकल कॉलेजेस हैं, पोस्ट ग्रेजुएट सीट्स हैं, वहां पर ज़्यादा संख्या बढ़ाया जाए ताकि यहाँ पर जो डॉक्टर्स की संख्या है वो बढ़े और फाइनली डॉक्टर्स भी रूरल एरियाज के अंदर जाएं। लेकिन इसके बावजूद भी दोस्तों अगर आप देखोगे तो ये जो प्रॉब्लम है, शॉर्टफॉल है रूरल एरियाज के अंदर एलोपैथिक डॉक्टर्स की, वो इतना जल्दी पूरा नहीं होने वाला है। और इसके लिए यहाँ पर कुछ क्रिएटिव वेज अपनाने होंगे सरकार को, भारत सरकार को, ताकि यहाँ पर ये जो कमी है उसको कम किया जा सके। जैसे कि टास्क शेयरिंग हो गया, एविडेंस बेस्ड अप्रोच, कौन से रूरल एरियाज में कहाँ पर प्रॉब्लम है, इस तरह की चीज़ें पहचाननी पड़ेंगी, अलग अलग रेफरल प्रोग्राम्स लाने पड़ेंगे, तब जाकर हम कह सकते हैं कि धीरे धीरे जो शॉर्टफॉल है वो आपका कम हो सकता है। और यहाँ पर एक और चीज़ सजेस्ट किया जा रहा है एक्सपर्ट्स के द्वारा कि आज के डेट में कई सारे स्टेट्स के अंदर अगर आप देखेंगे तो जो mid level health care providers होते हैं, जैसे कम्युनिटी हेल्थ प्रोवाइडर्स हो गए, इनकी एक काफी बड़ी संख्या बन चुकी है। तो कुछ जिम्मेदारी जो डॉक्टर्स की कुछ जिम्मेदारी है वो हम इनके ऊपर भी शिफ्ट कर सकते हैं ताकि जो डॉक्टर्स की कमी है उसकी आपूर्ति की जा सके। तो यहां तक मेन चीजें दोस्तों हमने बात करी, लेकिन लास्ट में एक और क्वेश्चन आता है कि जो आयुर्वेद के प्रोफेशनल्स को यहां पर लाया जा रहा है surgeries के अंदर, क्या इसकी वजह से जो हेल्थ केयर है क्या वो सब स्टैंडर्ड क्वालिटी का होगा? तो देखिए यहां पर इसका कोई प्रॉपर आंसर हम नहीं दे सकते अभी, ऐसा कुछ नहीं लगता कि नहीं सब स्टैंडर्ड क्वालिटी का होगा। यहाँ पर अगर आप पेशेंट्स का चॉइस देखोगे तो कई पेशेंट्स ऐसे होते हैं जो कि एक्सक्लूसिवली यहाँ पर आयुष के द्वारा ही ट्रीटमेंट लेना पसंद करते हैं। आप कई लोगों से मिले होंगे जो लोग कहते हैं कि नहीं, हमें इंग्लिश मेडिसिन सूट नहीं करता, हम आयुष के थ्रू ही सारी चीज़ें करवाते हैं। और कुछ लोग होते हैं जो आयुष को एज अ कॉम्प्लीमेंट के तौर पर लेते हैं, ना कि रेगुलर बेसिस पर। रेगुलरली वो एलोपैथिक जाते हैं, लेकिन कभी-कभी कॉम्प्लीमेंट के तौर पर आयुष के पास भी ट्रीटमेंट कराने जाते हैं। लेकिन यहां पर दोस्तों हम बात कर रहे हैं इन्वेसिव प्रोसीजर्स की। इन्वेसिव का मतलब हो गया जो सर्जरी है उसकी बात कर रहे हैं। इसमें जो रिस्क है दोस्तों वो काफी हाई हो जाता है। इसके लिए यहां पर हमें इंश्योर करना पड़ेगा कि जो सर्जन्स हैं उनकी पूरी जानकारी हो, जो भी पेशेंट उनके पास जा रहा है तो जो भी आयुर्वेद का प्रोफेशनल है उसकी सारी जानकारी पेशेंट के पास होनी चाहिए कि वो उसके पास कितना एक्सपर्टाइज है, कितने लेवल की ट्रेनिंग उसने लिया है, तब जाकर यहां पर इस तरह की चीजें अप्लाई करनी चाहिए। इनफैक्ट यहां पर यह भी बताया जाता है कि जो रूरल एरियाज में लोग रह रहे हैं, और ऐसा नहीं होना चाहिए कि कल के डेट में आयुर्वेद जो है वो ज्यादातर रूरल एरियाज में सीमित रह जाए और अर्बन एरियाज में सभी लोग यहां पर जो एलोपैथिक मेडिसिन हैं उसके थ्रू, एलोपैथिक डॉक्टर्स के थ्रू surgeries करा रहे हैं, क्योंकि यहां पर जो राइट टू हेल्थ है वो रूरल एरियाज और अर्बन एरियाज के हिसाब से डिवाइड नहीं होना चाहिए। तो लेट्स सी कि ये किस तरह से वर्कआउट करता है। लेकिन अभी के लिए आई होप कि आपको चीजें समझ में आ गई होंगी कि भारत सरकार ने एक तरह से लिस्ट जारी किया है कि कौन-कौन से चीजों में यहां पर जो आयुर्वेद के स्टूडेंट्स हैं वो surgeries परफॉर्म कर सकते हैं। तो लेट्स सी कि क्या इस पे और विरोध आता है, क्या रोका जाता है कि नहीं रोका जाता। बट आपका क्या ओपिनियन है, let me know in the comment section. जाने से पहले, क्योंकि अब हम आयुर्वेद की बात कर रहे हैं, यहां पर तीन बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपके exam में आ सकता है। स्टेटमेंट यहां पर मैंने लिखा है तीन स्टेटमेंट, लेट मी नो इसका आंसर क्या होगा। मैं जो इसका राइट आंसर है अपने इंस्टाग्राम पर तो डालूंगा ही, अगर आप इंस्टा पे नहीं हो तो कोई बात नहीं, टेलीग्राम से ले सकते हैं। मैं कई सारे एमसीक्यूज यहां पर डालता रहता हूं, आप स्टोरीज में जाकर प्ले कर सकते हो। अगर आप मुझसे इकोनॉमी पढ़ना चाहते हैं, कोई भी कोर्स परचेस करना चाहते हैं, StudyIQ ऐप पर जा सकते हैं। आई होप कि ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। मिलता हूं आपसे next time, till then thank you very much, see you soon.